सो हेलो एवरीवन, आज के सेकंड वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज का फर्स्ट वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, जो कि ये वाला वीडियो है। अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हो तो यहाँ पे आई बटन पे आपको लिंक मिल रहा होगा, आप यहाँ से जाकर के देख सकते हो। एंड साथ में यहाँ पे मैं एंड स्क्रीन पे भी इस वीडियो का लिंक डाल दूंगा एंड स्क्रीन के कार्ड पे, सो वहाँ पे भी डायरेक्टली क्लिक करके आप इस वीडियो पे जंप कर सकते हो। बाकी कल के दो वीडियोस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों वीडियोस अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इनका भी मैं, मैं लिंक डाल दूंगा आई बटन पे एंड ऑब्वियसली एंड स्क्रीन पे, तो यहाँ से भी जाकर के देख लेना। आज के दिन जैसे मैंने बोला था छः, तीन वीडियोस अपलोड होंगे जिसमें छः स्टॉक्स के बारे में हम बात करेंगे। हर वीडियो में दो दो स्टॉक्स, दो स्टॉक्स इसमें ऑलरेडी कवर हो चुके हैं, इस वीडियो में दो स्टॉक्स एंड देन इसके बाद वाले वीडियो में और दो stocks. So without wasting any time start करते हैं वीडियो को। सबसे पहले स्टॉक्स के बारे में देख लेते हैं। एक है Muthoot Finance. अब Muthoot Finance यहाँ पे क्या है, गोल्ड लोन का बिजनेस है, आप यहाँ पे देख सकते हो। NBFC engaged in the business of providing gold loans. तो ये गोल्ड लोन्स का बिजनेस है एंड गोल्ड लोन्स के बिजनेस में नंबर वन पे है Muthoot Finance. मतलब इसके आसपास कोई नहीं है गोल्ड लोन के बिजनेस के हिसाब से। देन अगर हम बात करें इसका मार्केट कैप तो आप देख सकते हो लार्ज कैप ही है इसका मार्केट कैप 40,900, मतलब 41 ही कह लो। तो बात करते हैं इसके क्वार्टर्स के बारे में। सो क्वार्टर्स में आप देख लो, अगर हम सेल्स की बात करें तो सेल्स में आप यहाँ से देख सकते हो 23, देन यहाँ पे जो है 24, फिर 23, फिर 25, 27, 28, 27, 28, 28, 26, 25, 24, 26। तो अगर आप यहाँ से यहाँ तक देखो तो यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, 23 से लेकर के 28 तक इसी रेंज में ये आगे पीछे घूम रहा है, मतलब इसके आगे ये जा ही नहीं रहा। लेकिन आ, क्या सेल्स में भी, सेल्स में तो ऐसा ही है, सेल्स में यही चीज़ है 23 से 28 है। बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो 18, 18, 20, 21, 22, 23, 22, 23, 22, 23, 20, 21। सो यहाँ से सेल्स में भी वही चीज़ है, 20 से लेकर के 23 तक, हाँ 23 तक इसी के आसपास ये सेल्स में भी घूमते रहता है। मार्जिन इसका पहले से काफ़ी इंप्रूव हुआ है, 78 के आसपास होता था मार्जिन, देन 84, 83 के रेंज में चला गया एंड अभी भी वैसे ही रेंज में 80, 83 इसी रेंज में। तो हाँ, बीच में थोड़ा सा आप कह सकते हो ये नीचे आया है, 84, 83 से ये नीचे आया है थोड़ा 80 पे, रीज़न वही है इन्फ्लेशन की वजह से। देन अगर हम बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक ही रेंज में ऊपर नीचे ऊपर नीचे किए जा रहा है। इसका रीज़न क्या है? सो इसका सिंपल सा रीज़न ये है क्योंकि गाइज आप इस मतलब रीज़न आप ऐसे समझो इस चीज़ को कि आ, कोई भी कंपनी, जैसे अगर मैं इसका चार्ट आपको दिखाता हूँ, मैंने ये वाला जो पहला वीडियो है इसमें भी इस चीज़ को एक्सप्लेन किया था, लेकिन गाइज ये सेकंड वीडियो है तो फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं थोड़ी देर के लिए। जस्ट सपोज जैसे ये चार्ट है, अब यहाँ से आप देख सकते हो ऑल टाइम हाई से ये अराउंड 41% डाउन है। अगर हम यहाँ तक देखें तो 41% ऑल टाइम हाई से डाउन है। सो कोई भी स्टॉक इस तरह से 41% डाउन नहीं होता है। और स्टॉक जब डाउन जाता है तो उसके पीछे मेजरली तीन रीजंस होते हैं, या कह लो दो रीजंस होते हैं। तो दो रीजंस कौन कौन से हैं, तो मैं थोड़ा नीचे जाता हूँ।
एक सेकंड, ओके। सो दो रीजंस होते हैं। पहला रीज़न, एंड ये रीज़न सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है प्रॉफिट बुकिंग। बहुत लोगों को लगता है प्रॉफिट बुकिंग हो रही है तो बाई कर लेते हैं, पहला रीज़न तो ये। दूसरा रीज़न, कोई प्रॉब्लम हो कंपनी में या सेक्टर में। अब इसी के दो पार्ट होते हैं, एक सेक्टर एक कंपनी। तो यहाँ पे मैं इसको एक ही कंसिडर कर रहा हूँ फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे दूसरा क्या है, कोई सेक्टर में या कंपनी में कोई प्रॉब्लम है। सो यहाँ पे कंपनी में प्रॉब्लम है या प्रॉफिट बुकिंग है, सबसे पहले ये पता करना है। तो सिंपल सा आप ये लॉजिक दिमाग में रखो कि अगर प्रॉफिट बुकिंग होगी तो profit booking around five to ten percent, आप ये दिमाग में रखो फाइव टू टेन परसेंट, इससे ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग में कोई नहीं स्टॉक गिरता। मतलब अगर आप समझ लो कोई स्टॉक ट्वेंटी परसेंट गिर चुका है तो आप इसे प्रॉफिट बुकिंग नहीं कहोगे, लेकिन अगर स्टॉक फोर्टी परसेंट गिर जाता है तो भी आप इसे प्रॉफिट बुकिंग तो ऑब्वियसली नहीं कहोगे। मतलब आप एक दिमाग में रखो अगर दस परसेंट या थोड़ा आगे पीछे बारह पंद्रह परसेंट तक भी जाता है तो भी आप इसे कुछ हद तक प्रॉफिट बुकिंग कंसिडर कर सकते हो, एक्सेप्शनल केस। बट यहाँ पे फोर्टी परसेंट कभी भी प्रॉफिट बुकिंग का केस नहीं होता है। तो वो केस कौन सा है, या तो कंपनी का प्रॉब्लम या तो सेक्टर का प्रॉब्लम। अब यहाँ पे सेक्टर में तो नहीं, लेकिन हाँ कंपनी में एक प्रॉब्लम आप देख सकते हो, सेक्टर का पता नहीं, मैंने चेक नहीं किया, देख लेना सेक्टर। बट देखो कंपनी सेक्टर्स आप कौन कौन से देखो, Bajaj finance, Bajaj Finserv, yes Bajaj finance down है, बजाज फिनसर्व भी डाउन है, एसबीआई कार्ड्स भी कुछ हद तक डाउन है, देन स्टार्टिंग के तो हो गए, Muthoot Finance भी डाउन है, देन अच्छा ओके सो वापस आते हैं क्वार्टर्स में। सो, अब गाइज यहाँ पे सेक्टर स्पेसिफिक प्रॉब्लम तो है थोड़ी सी, क्योंकि गाइज इंटरेस्ट रेट्स एकदम हाई पे चले गए थे। सो, हाँ बजाज फाइनेंस वो सब बहुत सारा डाउन है, आप देख लेना। लेकिन यहाँ पे कंपनी स्पेसिफिक में आप एक चीज़ देख सकते हो कि यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स अच्छे नहीं आ रहे, मतलब यहाँ पे सेल्स जो है वो एक ही रेंज में फंसी हुई है सेल्स, और सेल्स इसी तरह से एक ही रेंज में जिगजैग जिगजैग किए जा रही है। अब इसी प्रॉब्लम की वजह से आप समझो अगर कंपनी 40% डाउन है तो उसके पीछे ज़रूर कोई ना कोई रीज़न होगा। अगर कंपनी 15% 10% डाउन है तो उसके पीछे का रीज़न मैंने बताया प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है। लेकिन अगर कंपनी 40% डाउन है, हमेशा याद रखो इसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होगा, आपको उस रीज़न को फाइंड करना है। देन उसके बाद आपको उस रीज़न को ये पता करना है उस रीज़न के बारे में क्या वो रीज़न टेम्पररी है, क्या वो रीज़न परमानेंट है। अगर वो रीज़न परमानेंट है तो एकदम एग्जिट कर दो उस कंपनी को, मैं तो बोलूँगा एकदम एग्जिट। अगर वो रीज़न टेम्पररी है तो बिल्कुल आप इसमें पोजीशंस बना सकते हो, मतलब यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी दिख रही है अगर टेम्पररी रीजंस है तो। अगर मैं इसके, ये तो बात होगी 2019 से लेकर के 22 तक, क्योंकि ये 2-3 साल जो है काफ़ी आप कह सकते हो ऊपर नीचे एकदम, मतलब ये कह लो बिल्कुल भी अच्छा साल ये नहीं रहा है। आपको पता ही है पहले कोरोना आया, फिर उसका सेकंड वेव आया, फिर इन्फ्लेशन का ये सब हो गया, फिर क्राइसिस आ गया, देन यहाँ पे आप समझ सकते हो, पता ही होगा आपको बहुत सारे बैंक्स कोलैप्स कर गए, तो इसी वजह से यहाँ पे भी थोड़ा प्रॉब्लम आपको देखने मिल सकता है। सो यहाँ पे मैं अगर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में देखूँ 2011 से देखते हैं कि क्या दो 2011 से ये प्रॉब्लम है। सो यहाँ पे आप देखो ट्वेंटी थ्री फिर यहाँ पे forty five then fifty three फिर यहाँ पे थोड़ा नीचे गया forty three forty eight fifty seven sixty two sixty eight eighty seven दस हज़ार, फिर ग्यारह, फिर यहाँ पे थोड़ा कम हो चुका है। तो अगर आप इसको छोड़ दोगे मतलब इसको आप छोड़ दो क्योंकि मैंने बताया ही कि काफ़ी प्रॉब्लम्स था इस क्वार्टर में मतलब इस फिनेंशियल ईयर में खासकर एन बी एफ को। अगर आप 2012 से देखो, यहाँ से देखो 45, 53 यहाँ से आप लगातार देखोगे ना तो बीच में हाँ ऑब्वियसली थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम है बट इसके बाद से आप देखोगे 16 17 यहाँ से आप पाँच छः साल का लगातार देख लो 48 के बाद मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात सात सालों में लगातार इसने जो है सेल्स इंक्रीज किया हुआ है एंड ऑब्वियसली सेल्स के साथ प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ है एंड साथ में गाइस आप देखोगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ है मतलब 79 के आसपास चलता था 78 79 वहाँ से ये 83 82 तक पहुँच चुका है। तो हाँ यहाँ पे मार्जिन को भी पुश किया गया है ऑपरेटिंग प्रॉफिट को भी पुश किया गया है एंड हाँ सेल्स को भी पुश किया गया है। सो ये एक बात हो गई। अब बाकी अगर आप देखोगे नेट प्रॉफिट तो ये सब भी वैसा ही कुछ है। सो यहाँ पे जो है आप कह सकते हो कि कंपनी को बिजनेस करना आता है। गोल्ड लोन के सेक्टर में नंबर वन है। हाँ आप अगर कहोगे एनबीएफसी तो उसमें नंबर वन नहीं है, लेकिन गोल्ड लोन के केस में ये नंबर वन है। सो हाँ बिजनेस में प्रॉब्लम्स थे बट हाँ ये चीज़ आप कह सकते हो बिजनेस में नहीं एक्चुअली सेल्स में प्रॉब्लम है। एंड ऑब्वियसली ये चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी एंड सॉल्व होने के बाद ये कंपनियां रफ्तार पकड़ सकती है। एंड अगर आगे आगे अगर आगे आप देखोगे बैलेंस शीट तो यहाँ पे आप देख लो यस कंपनी के पास आप कह सकते हो बोरोइंग्स बहुत ज़्यादा है यहाँ पे आप अगर देखोगे सो डेट टू इक्विटी है 2.43, बट क्योंकि मैंने कहा ये एक एनबीएफसी है तो इसका काम ही डेट का होता है तो इसमें बोरोइंग्स तो रहेंगी, आपको ये चीज़ देखना ही होगा। तो रिजर्व्स भी बहुत अच्छे खासे हैं, मतलब बहुत अच्छे रिजर्व्स है। देन यहाँ पे बोरोइंग्स तो रहेंगी तो इसमें मैं कुछ कह नहीं सकता क्योंकि एनबीएफसी जो होती है उनका बिजनेस ही बोरोइंग्स का होता है, बैंक्स का बिजनेस मतलब बोरोइंग्स का ही होता है। सो यहाँ पे बोरोइंग्स भी मैं आ, मतलब ये तो नॉर्मल चीज़ है एनबीएफसी में जैसे मैंने कहा। फिक्स एसेट की बात करें तो हाँ यहाँ पे ठीक है, देन यहाँ पे बाकी चीज़ें आप खुद से ही देख सकते हो। सो बैलेंस शीट भी मुझे स्ट्रॉन्ग लगती है, रिजर्व्स खासकर इसके बहुत अच्छे हैं। देन उसके बाद आगे अगर हम बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो आप देख लो यहाँ पे 73% मतलब आप देख लो कंपनी का मतलब 73.35 मतलब अराउंड 74% भी आप कह सकते हो या कह लो 73 ही। तो 73% किसके पास है? प्रोमोटर्स के पास है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो बाकी कितना हुआ? बाकी हुआ 27। 27 में से 10 है एफ I I के पास, 12 है डी I I के पास, मतलब इसको ऐड करोगे तो बाकी कितने बचे? अराउंड साढ़े चार परसेंट जो कि पब्लिक के पास है। मतलब पब्लिक की होल्डिंग काफ़ी कम है एंड हाँ F I I D I included है, पब्लिक पब्लिक इंक्लूडेड नहीं है, क्योंकि मैं कभी-कभी ये चीज़ देखता हूँ कि अगर पब्लिक इंक्लूडेड नहीं है तो उन स्टॉक्स में बहुत पैसा बनता है एंड अगर पब्लिक इंक्लूडेड है तो उन स्टॉक्स में पैसा नहीं बनता है। कहीं कहीं केस में मैंने ऐसा देखा है, होता है बहुत ज़्यादा, बहुत जगह पैसा होता है। सो हाँ प्रोमोटर्स के पास अच्छा शेयर होल्डिंग है, एफ I I के पास अच्छा है, डी I के पास भी ठीक है। सो इस केस में मैं कहूँगा कि शेयर होल्डिंग पैटर्न भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। सो फंडामेंटली तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। अगर हम बात करें टेक्निकल्स की तो कहाँ गया चार्ट?
यहाँ पे आप देख सकते हो ये बहुत डाउन है। बाकी आप यहाँ पे स्टैगर्ड बाइंग मतलब लॉन्ग टर्म के लिए आप यहाँ पे बिल्कुल जा सकते हो। जैसे अभी ये थोड़ा सा जो है ऊपर जाना स्टार्ट हुआ है। अगर आप थोड़ा ई को देखोगे, ये क्या हो गया, अगर आप थोड़ा ई को देखोगे सो फिफ्टी ई को मैंने यहाँ पे देख सकते हो, फिफ्टी ई को इसने ब्रेक कर दिया है। एंड टू हंड्रेड ई की बात करें तो टू हंड्रेड ई को इसने अभी ब्रेक नहीं किया है। सो अब यहाँ पे क्या हो सकता है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि यहाँ से या तो नीचे जाए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक लाइन बनाया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड वो लाइन किस चीज़ का लाइन है। सो अगर आप पीछे जाओगे, एक सेकंड, ओके, सो अगर आप यहाँ देखोगे इस, ये जो लाइन है ये कोई लाइन नहीं है, इसको हटा देते हैं। ओके, सो अब अगर आप देखोगे तो इसने 50 EMA को क्रॉस कर दिया है। तो जब भी कोई स्टॉक का प्राइस 50 EMA को क्रॉस करता है तो एक मोमेंटम आने का काफ़ी अच्छा चांस होता है। और आप यहाँ पे वॉल्यूम भी देख सकते हो, अच्छा खासा वॉल्यूम भी है। सो अगर 50 EMA को ब्रेक करता है तो अच्छा खासा चांस होता है मोमेंटम का, लेकिन अगर 200 को ब्रेक कर देता है तो और भी अच्छा मोमेंटम आने का चांस होता है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो, थोड़ा ऑब्जर्व करो, हल्का हल्का पोजीशन स्टैगर्ड बाइंग कर सकते हो और आप चाहो तो, क्योंकि देखो 200 से ये कभी कभी जो है रिजेक्शन खाता है। यहाँ पे देखो 50 तो क्रॉस किया बट 200 से रिजेक्शन खा गया, फिर 50 क्रॉस किया बट 200 से फिर से रिजेक्शन खा गया। तो अगर इस बार भी ये 200 से रिजेक्शन खाता है, मुझे तो नहीं लगता ये खाएगा रिजेक्शन, बट हो सकता है एक बार खा जाए रिजेक्शन, तो रिजेक्शन खाएगा तो और भी अच्छे प्राइस पे आपको अवेलेबल हो सकता है, तो आप फिर से बाइंग करना। और जब ये 200 ब्रेक करेगा तो ये बहुत जल्दी स्पीड पकड़ेगा, आप ये चीज़ देख सक देख लेना। सो, ये चीज़ हो गई। अब आगे बढ़ते हैं अगले स्टॉक पर। टाइम कितना हो गया वो देख लेते हैं एक बार। ओके, सो अराउंड 10 मिनट के आसपास हो चुके हैं और ज़्यादा टाइम नहीं है, मतलब ज़्यादा टाइम मतलब नहीं लगेगा ज़्यादा टाइम वीडियो एंड करने में। Avenue Supermarts आपको देख सकते हो, आप लोग खुद ही देख लो मार्केट कैप कितना ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा मार्केट कैप है, अराउंड सवा दो लाख का मार्केट कैप है, सवा दो लाख करोड़ का। यानी अब बाकी चीज़ें आप खुद से ही चेक कर सकते हो। प्रमोटर होल्डिंग आप यहीं से देख लो कितना ज़्यादा प्रमोटर होल्डिंग है, 75%, मतलब इससे ज़्यादा वो रख नहीं सकते, आपको पता ही होगा रूल सेबी का, 79%, 75% से ज़्यादा नहीं रख सकते, तो पूरा का पूरा प्रमोटर होल्डिंग उन्होंने लिया हुआ है। डेट टू इक्विटी आप देख सकते हो 0.05, मतलब डेट तो बिल्कुल भी नहीं है कंपनी पे। एंड उसके बाद अगर हम बात करें थोड़े क्वार्टर्स की, तो आप क्वार्टर्स देख लो यहाँ पे, अ, अगर आप देखोगे तो पहले थोड़ा डिस्टर्बेंस था, लेकिन अगर आप दिसंबर से देखोगे तो यहाँ पे पहले देख लो 866, उसके बाद 700 घट गया, फिर 1000 चला गया, फिर 892 फिर घट गया, देन यहाँ पे फिर 965 फिर बढ़ गया। सो यहाँ पे आ, मतलब अगर आप कहोगे तो यहाँ पे भी वही चीज़ है कि <clears throat> सॉरी, यहाँ पे भी वही चीज़ है कि क्वार्टर्स ऊपर नीचे हैं। एंड मैंने जैसे बताया कि अगर कंपनी में कोई यहाँ पे सबसे पहली चीज़ कि हाँ यहाँ पे थोड़ा आप कह सकते हो फंडामेंटली थोड़ा कंपनी में प्रॉब्लम है कि कंपनी का जो है सेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप देखोगे तो 700 फिर 900 फिर थोड़ा घटा 800, लेकिन उसके बाद देखो 10,000 फिर सवा दस हज़ार, साढ़े दस हज़ार फिर साढ़े ग्यारह हज़ार। तो यहाँ पे सेल्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है मेरे हिसाब से। एंड मेरे हिसाब से कि आप खुद ही देख लो सेल्स में प्रॉब्लम नहीं है, बस इसको छोड़ करके यहाँ पे जो है इंक्रीजिंग है, तो सेल्स में भी प्रॉब्लम नहीं है। मार्जिन्स में ऑब्वियसली प्रॉब्लम तो होगा ही क्योंकि इन्फ्लेशन है। एंड देन ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी इसीलिए प्रॉब्लम है क्योंकि अगर ये देखोगे इन दोनों को, सो ये दोनों हज़ार से ऊपर ही आने चाहिए थे, लेकिन कम क्यों है? मार्जिन की वजह से, क्योंकि देखो सेल्स तो इंक्रीजिंग है तो अगर सेल्स इंक्रीजिंग है उस हिसाब से प्रॉफिट भी इंक्रीजिंग ही होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है क्यों? मार्जिन के हिसाब से। तो मार्जिन जो है ठीक हो जाएँगे। एंड हाँ एक दो क्वार्टर्स में जो है ये थोड़े डिस्टर्बेंस है, में है, थोड़े डिस्टर्बेंस में ऑब्वियसली है, लेकिन ये जो है फाइनली बहुत अच्छा बिजनेस है। एंड आप इस चीज़ को समझो कि मैं फिर से वही बात बता रहा हूँ, अगर कंपनी में कोई प्रॉब्लम होगा नहीं तो कंपनी गिरेगी नहीं, और अच्छे से कंपनी तभी गिरती है जब प्रॉब्लम हो, और जब अच्छे से गिरती है तब लोगों को लगता है कंपनी में तो प्रॉब्लम है, कंपनी गिर चुकी है, अब कंपनी ऊपर नहीं जाएगी। लोग ये नहीं सोचते हैं कि वो प्रॉब्लम टेम्प्रेरी है या परमानेंट है। सो वो चीज़ भी मैंने एक बार रिपीट कर दिया। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखोगे तो आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। दो, तीन, चार, छः, आठ, ग्यारह, पंद्रह, बीस, चौबीस, फिर यहाँ पे थोड़ा सा घट गया। यहाँ पे जैसे आपको पता ही है कोरोना का टाइम था तो F M C G and super marts तो ऐसे ही मतलब बहुत दिक्कत था इनमें सुपर मार्केट टाइप में। फिर थर्टी फोर्टी वन, तो यहाँ पे देख लो लगातार इंक्रीजिंग है, कोई भी दिक्कत नहीं है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में देख लो one thirty eight, two fifteen, three forty one, four, फिर नाइन, फिर थर्टीन, सिक्सटीन, ट्वेंटी वन, फिर यहाँ पे घटा क्यों? वही प्रॉब्लम, सुपर मार्केट्स में लोग नहीं आ रहे थे कोरोना की वजह से। Then twenty five, then thirty six, तो यहाँ पे एकदम इंक्रीजिंग है, ठीक है। मार्जिन भी आप देख सकते हो यहाँ पे मार्जिन भी ठीक है, उतना प्रॉब्लम नहीं है मार्जिन में। देन उसके बाद यहाँ पे देख लो प्रॉफिट बिफोर टैक्स एकदम इंक्रीजिंग, नेट प्रॉफिट एकदम इंक्रीजिंग, किसी में कोई दिक्कत नहीं है। And profit and loss statement देख करके अब आपको समझ में आ रहा होगा कि हाँ कंपनी में दम तो है। बैलेंस शीट आप देख लो चौदह हज़ार करोड़ के जो है <clears throat> सॉरी चौदह हज़ार करोड़ के जो इसमें क्या है रिजर्व्स है। बोरिंग्स कितनी है, सात सौ सात सौ करोड़ के बोरिंग्स है, मतलब जस्ट लाइक कुछ भी नहीं है। सी डब्ल्यू आई पी भी है, सी डब्ल्यू आई पी काफ़ी अच्छी चीज़ होती है, मतलब एक्सपेंशन प्लान्स है, कंपनी ने एक्सपेंड कंपनी एक्सपेंड करना स्टार्ट कर दिया है। एंड आपको पता होगा कंपनी जो है अपने three hundred I think ten stores थे, वहाँ से थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर हो चुके हैं या कितने हो चुके हैं मुझे याद नहीं है नंबर, लेकिन हाँ स्टोर्स जो है इंक्रीज हुए हैं इस क्वार्टर में, जो कि आपको क्वार्टरली रिजल्ट के बाद देखने मिल जाएगा। देन यहाँ पे इन्वेस्टर्स की बात करें तो ऑब्वियसली जैसे मैंने कहा ये जो है पूरा सेवेंटी फाइव ही है। देन उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो पंद्रह यहाँ पे है, तो पचहत्तर यहाँ हो गया, सेवेंटी फाइव प्लस फिफ्टीन यहाँ हो गया, तो बचा कितना, दस बचा। यहाँ पे देख लो सात एक आठ नौ, नब्बे परसेंट तो यही हो गया, जो दस बचा वो पब्लिक के पास है। सो ऑब्वियसली यहाँ पे एक अच्छी चीज़ ये है कि पब्लिक के पास कम शेयर होल्डिंग है, एंड जैसे ही मैंने कहा पब्लिक के पास कम शेयर होल्डिंग है तो थोड़ा अच्छा लगता है। सो बस गाइज यहीं पे एंड करते हैं वीडियो को। इसके बाद एक और वीडियो आएगा तो उसको भी ज़रूर से देखना, मैं इसे इरेज कर देता हूँ, उस वीडियो को भी ज़रूर से देखना। एंड अगर मैं एक बार डिस्कस कर लूँ चार्ट के बारे में, सो ये है चार्ट, एंड आप देख सकते हो ऊपर से फोर्टी परसेंट डाउन है, और जब इतनी बड़ी कंपनी फोर्टी परसेंट डाउन होती है तब तो मतलब चांस बिल्कुल मतलब इसको छोड़ना नहीं चाहिए इस चांस को। देन यहाँ पे आप कुछ लेवल्स को ड्रॉ कर सकते हो, मैंने ड्रॉ ऑलरेडी किया हुआ था, मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके सो यहाँ पे आ नहीं रहा है, मैंने शायद इरेज कर दिया है। सो जो भी है यहाँ पे एक आप इसको एक सपोर्ट मान लो, मान क्या लो ये एक सपोर्ट है। देन उसके बाद एक और आप मान सकते हो इस जगह पे। देन यहाँ पे देख सकते हो प्रीवियसली इसने रेजिस्टेंस लिया हुआ था इस जोन में, अभी ये सपोर्ट ले रहा है, एंड अभी भी ये उसी जोन के आसपास है, तो आप स्टैगर्ड बाइंग कर सकते हो। एंड लॉन्ग टर्म के लिए ऑब्वियसली जाना, शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल मत जाना। एंड बस गाइज यहीं पे एंड करते हैं वीडियो को, मिलते हैं इसके बाद वाले वीडियो में चार पाँच या छः बजे वाले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद एंड thanks for watching.